इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 10th की एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन है the radii of two circles are 19 centimetre and 9 centimetre. हमारे पास में दो सर्किल्स दिए हुए हैं, तो सबसे पहले मान लेते हैं ये हमारे पास में एक सर्किल है जिसकी रेडियस दे रखी है, यानी रेडियाई दे रखी है, तो ये हो जाएगी हमारी, मान लिया ये है हमारा 19 सेंटीमीटर। और सेकंड कह रहा है दूसरा सर्किल है जिसकी रेडियाई है 9 सेंटीमीटर, तो उसे छोटा होगा ये, तो ये हमने मान लिया इसकी रेडियाई है 9 सेंटीमीटर। आगे कहता है find the radius of the circle which has circumference equal to the sum of circumferences of the two circles. यानी इसका कहने का मतलब ये, हमने क्या किया, दो सर्किल लिए, ये हमारा सर्किल हो गया पहला, ये हमारा सर्किल हो गया दूसरा, इन दोनों की जो सरकमफ्रेंस है उनको जोड़ करके एक तीसरा सर्किल बना दिया गया, यानी ये सर्किल बना दिया। तो ऑब्वियसली इसकी जो सरकमफ्रेंस होगी वो इन दोनों सर्किल की सरकमफ्रेंस से ज़्यादा होगी, यानी हमने इसकी सरकमफ्रेंस को और इसकी सरकमफ्रेंस को जोड़ दिया। अब क्वेश्चन कह रहा है कि find the radius of the circle, यानी हमारा जो तीसरा सर्किल बना इसकी हमको क्या निकालनी है, रेडियस निकालनी है, यानी ये हमें फाइंड करना है। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम लिखते हैं the radius of first circle, तो लिखेंगे radius of, radius of first circle कितनी है, 19 सेंटीमीटर है। Radius of second circle, second circle की रेडियस कितनी है, 9 सेंटीमीटर है। तो स्टूडेंट हम यहाँ पे ये कंसेप्ट लगाएंगे, यानी स-, जो रेडियस है फर्स्ट सर्किल की, यानी कि circumference of first circle plus circumference of second circle बराबर होगी सरकमफ्रेंस ऑफ थर्ड सर्किल के। तो यहाँ पे हम यही कंसेप्ट लगाने वाले हैं, तो यहाँ लिखेंगे circumference of first circle plus circumference of second circle is equals to circumference of third circle. ठीक है, तो देखिए सबसे पहले सरकमफ्रेंस ऑफ फर्स्ट सर्किल क्या होगी, तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है हमारा 2 पाई आर। तो फर्स्ट सर्किल के लिए हम मान लेते हैं आर वन, तो 2 pi R one plus second circle की सरकमफ्रेंस क्या होगी, तो 2 पाई are to मान लिया, is equals to third circle की सर-, सरकमफ्रेंस कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगा हमारा 2 पाई आर. ठीक है, इसको हम सिर्फ आर मान लेते हैं या आर थ्री भी मान सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं क्या इन दोनों में से आर कॉमन, सॉरी, इन दोनों में से 2 पाई कॉमन है, तो इनमें से हमने 2 पाई कॉमन ले लिया, तो हमारा बचेगा R one plus R two is equals to 2 pi R.
यहाँ से हम टू पाई से टू पाई काट सकते हैं, तो हमारा आ गया R one plus R two is equals to R. और देखिए फर्स्ट सर्किल की जो रेडियाई थी वो कितनी थी, 19 सेंटीमीटर थी और सेकंड की थी 9 सेंटीमीटर। तो इनकी वैल्यूज रख देते हैं, तो 19 plus nine is equals to R, यानी हमारा जो थर्ड सर्किल होगा उसकी रेडियस कितनी होगी, तो आर इज इक्वल्स टू, इसको हम ऐड कर देंगे, तो ऐड करने पे ये आ जाएगा 28 सेंटीमीटर। तो 28 सेंटीमीटर हमारा इसका आंसर हो जाएगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में।